हेलो वेलकम, स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। और आज हमारे स्पेशल प्रोग्राम बॉलीवुड बज़ को लेकर हाजिर हूं मैं आप सभी की होस्ट तृप्ति और मेरे साथ मौजूद है आप सभी का होस्ट अजय। और हम दोनों आज आपको बताएंगे कि आज के स्पेशल प्रोग्राम के स्पेशल एपिसोड में हम बात करने वाले हैं एक नहीं बल्कि दो दो मूवीज के बारे में।
जी हाँ, वो दो मूवीज हैं race 3 और sanju. इस साल
एक मूवी जो रिलीज हो चुकी है अजय, लेकिन एक मूवी जो रिलीज होने वाली है। तो पहले तो मुझे ये बताओ कि race 3 को लेकर जो मूवी रिलीज हो चुकी है उसे लेकर तुम्हारा क्या कहना है?
मेरे कहने से क्या फर्क पड़ता है तृप्ति, कहना तो देख फैंस का है। जो फिल्म देखकर आए हैं उनका कहना सिर्फ यही है कि फिल्म में एक्शन सीन्स में दम नहीं है, फिल्म उस पैमाने पर नहीं पहुंची है जिस पर रेस की बाकी सीरीज हुआ करती थी और फिल्म से जितनी उनको उम्मीदें थी उम्मीदों पर पानी फेरा है।
बिल्कुल, मतलब फैंस की डिमांड के अकॉर्डिंग race 3 रेस में इस बार पीछे रह गई है बाकी फिल्मों के मुताबिक। तुम्हारा कहना सही है अजय, क्योंकि जहां तक मुझे पता चला है सलमान खान के जो किरदार की बात की जाए तो उस किरदार को, उनके रोल को बिल्कुल भी पसंद नहीं किया गया।
बिल्कुल बिल्कुल, सिर्फ सलमान के जो फैंस हैं वो पूरे तरीके से समर्थन कर रहे हैं सलमान खान का, जहां कुछ फैंस दुखी भी हैं। ये साल की मच अवेटेड फिल्म थी। इसके अलावा दूसरी फिल्म थी sanju. इन दोनों ने जहां अलग-अलग रिलीज डेट्स रखी थी, लेकिन इन रिलीज डेट्स पर ईद के खास मौके पर सलमान खान का तोहफा इस बार फैंस को शायद पसंद नहीं आया।
खास पसंद नहीं आया अजय, लेकिन हमें भूलनी नहीं चाहिए। अगर बात की जाए कमर्शियल एंगल की तो ये फिल्म हिट साबित हो चुकी है।
बिल्कुल
साथ में 200 करोड़ के लिस्ट में शामिल हो गए, अब 300 करोड़ में शामिल होने वाली है।
बिल्कुल बिल्कुल
और तुम्हें याद दिला दो, इनके जो फैंस हैं इन्होंने खुद कहा है कि ये फिल्म बहुत जल्द 600 करोड़ में शामिल होने वाली है।
बिल्कुल बिल्कुल, शायद ये कमाई बहुत अच्छी कर ले, क्योंकि सलमान खान एक ऐसा स्टारडम है उनका जो कि देश में ही नहीं देश के बाहर, वैसे तृप्ति इंडिया से बाहर ज्यादा कमाई कर रही है race 3, जो आंकड़े सामने आए हैं। लेकिन आज हम आप सभी से बात करने वाले हैं कि आखिरकार फैंस जो हैं race 3 के, उन्होंने ये तक कह दिया है कि उनकी नजरें अब sanju पर हैं, क्योंकि पहले से ही sanju को वो ब्लॉकबस्टर मान चुके हैं।
सही कह रहे हो अजय, जो राजकुमार ईरानी की मूवीज होती है उसके लोग हमेशा दीवाने ही रहते हैं। और ऐसे में काफी टाइम बाद ऐसी बायोपिक लाई गई है जो बॉलीवुड के सुपरस्टार पर बनी है। और ऐसे में संजय दत्त, जिनकी एक्टिंग से तो हर कोई वाकिफ है, लेकिन उनकी रियल लाइफ में असल में क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, ये सारी चीजें हर कोई जानना चाहता है। तो पहले तो ये बताओ, जो ट्रेलर अगर तुमने देखी है तो तुम्हें क्या लगता है ट्रेलर देखने के बाद फैंस इस मूवी को लेकर कितने एक्साइटेड होंगे?
बिल्कुल एक्साइटेड होंगे। एक तो ट्रेलर्स को प्लस पॉइंट ये मिला है कि इतनी बड़ी कास्ट है इस फिल्म में, मनीषा कोइराला, करिश्मा तन्ना जो कि फिल्म में नजर आ सकती हैं माधुरी के किरदार में, ऐसी खबर आ रही है।
बिल्कुल।
और साथ ही साथ सोनम कपूर, दिया मिर्जा समात, इतनी बड़ी कास्ट है इस फिल्म की जो कि अपने आप में ही अट्रैक्शन का कारण है।
हमें भूलना नहीं चाहिए इसमें कॉमेडियन एक्टर परेश रावल भी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, जो कि संजय दत्त के पिता के किरदार में नजर आने वाले हैं।
बिल्कुल।
और ऐसे ही जो किरदार हैं वो दर्शकों को खींचेंगे और दूसरी तरफ दर्शकों को खींचेंगे संजय दत्त और रणबीर कपूर के फैंस।
बिल्कुल, संजय दत्त के फैंस तो इस मूवी के बारे में काफी कुछ कह रहे हैं अजय। यहाँ तक कि लोगों का ये कहना है कि रणबीर कपूर से बेस्ट इस फिल्म को कोई और इस तरह से नहीं दिखा सकता जिस तरह उन्होंने एक्टिंग की है। लेकिन
लेकिन तृप्ति, यहाँ पर अब गौर करने वाली बात यह है कि सलमान खान और रणबीर कपूर, सलमान की फिल्म race 3 और रणबीर कपूर की फिल्म sanju, दोनों को आपस में मिलाया जा रहा है, जहां कहा यह जा रहा है कि इस बार भाईजान को पछाड़ देंगे रणबीर कपूर।
sanju, अजय मुझे तो लगता है इसमें कोई शक नहीं कि sanju movie ब्लॉकबस्टर मूवी साबित होने वाली। एक बड़ी बात तो ये है कि सलमान भाईजान के साथ हर कदम मिलाने वाली उनकी ही सबसे प्यारी और सबसे फेवरेट को स्टार यानी कि katrina kaif.
katrina kaif.
सबसे बड़ी बात तो यह है कि कटरीना खुद अब रणबीर की मूवी, अपने एक्स की मूवी को सपोर्ट कर रही है,
यहाँ पर तृप्ति के कहने का ये मतलब है कि रणबीर कपूर जो हैं आलिया भट्ट के साथ अपने रिलेशन को लेकर लगातार खबरों में है और इन्हीं खबरों के बीचों बीच रणबीर कपूर की एक्स गर्लफ्रेंड katrina kaif ने एक ऐसा स्टेटमेंट दे दिया कि इनडायरेक्टली उससे प्रमोशन हो रहा है sanju का।
मूवी sanju के। तो ऐसे में हम आपको बता दें कि सलमान का पीछा छोड़ अब रणबीर कपूर की मूवी sanju के पीछे पड़ी है katrina kaif. फिल्म को प्रमोट कर रही है, जो एक ही बात की तरफ इशारा है कि जैकलिन और डेजी का साथ देना सलमान खान के लिए पड़ रहा है भारी, क्योंकि कटरीना चाहती है हमेशा सल्लू भाईजान रहे सिर्फ और सिर्फ उनके साथ, फिर चाहे बात फिल्म की हो या फिर असल लाइफ की।
जी हाँ बिल्कुल, katrina kaif को जहां अक्सर सलमान खान के साथ ही जहां आदत पड़ चुकी है, तो वहीं द बैंग टूर पर दोनों नजर आ रहे हैं। लेकिन लगातार ही अब खबरें वायरल हो रही हैं sanju पर, क्योंकि race 3 उस पैमाने पर नहीं जा सकी जिस पैमाने पर उसको पहुंचना था।
चलो अजय, काफी बातें हो गई, काफी बकवास हो गई हमारी। मुझे लगता है फैंस जो है अब रिपोर्ट देखना चाहेंगे, क्योंकि हमारी बातें उन्हें मे भी पसंद ना आ रही हो, तो मुझे लगता है रिपोर्ट रिपोर्ट देख के वो समझ जाएंगे कि असल में हम कहना क्या चाहते हैं, आखिर किस तरह कटरीना सलमान को पीछे छोड़ रणबीर कपूर के पीछे पड़ी है, यानी कि इनडायरेक्टली सलमान के साथ धोखा कर रही है katrina kaif.
बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ, चर्चाएं सिर्फ दो ही फिल्मों की हो रही हैं और दो फिल्में हैं सलमान खान की 15 जून को आ चुकी race 3 और 29 जून को आने वाली sanju, जिसमें रणबीर कपूर नजर आ रहे हैं। बीते काफ़ी दिनों से ही दोनों में काफ़ी लंबा कोल्ड वॉर चल रहा है, जहां सलमान खान ने कह दिया था कि संजय दत्त का रोल कोई निभा ही नहीं सकता और इनडायरेक्टली उन्होंने जहां रणबीर कपूर को बेइज्जत किया था तो वहीं रणवीर भी तभी से लगातार पलटवार कर रहे हैं। इसके अलावा आपको ये भी जानकारी देते चलें कि सलमान खान की दोस्त कहलाए जाने वाली उनकी को एक्टर katrina kaif भी रणबीर कपूर का पूरा पूरा साथ दे रही हैं। दरअसल रणबीर कपूर के रिलेशन पर बोलकर, यानी कि रणवीर और आलिया के रिलेशन पर बोलकर katrina kaif ने कहीं ना कहीं प्रमोशन कर दिया है फिल्म sanju का, जिससे ऐसा लग रहा है कि katrina kaif तो पूरे तरीके से ही रणवीर के समर्थन बन गई हैं, उनका साथ देती नजर आ रही हैं, जैसे इनडायरेक्टली वो प्रमोशन कर रही हैं sanju का। तो वहीं अब खबरें ये भी आ रही हैं कि रणबीर कपूर जो है सलमान खान को इस बार मात देने के लिए पूरे तरीके से तैयार बैठे हैं। दरअसल रणबीर कपूर की फिल्म जो कि संजय दत्त की बायोपिक है sanju, जिसमें संजय के फैंस और रणवीर के फैंस काफ़ी बेताब हैं, तो वहीं तो वहीं race 3 से जो उम्मीदें लगाई जा रही थीं उन उम्मीदों पर पूरे तरीके से खरा नहीं उतर पाई race 3 और अब sanju जो है अपनी रिलीज से पहले ही ब्लॉकबस्टर बता दी गई है। सबसे बड़ा इसका रीज़न ये है, एक तो रणबीर कपूर ने पूरे तरीके से अपने आप को संजय के किरदार में ढाल लिया है और फिल्म की कास्ट इतनी अच्छी है जिसमें बड़े-बड़े नाम जैसे कि परेश रावल और मनीषा कोइराला का नाम शामिल है, तो वहीं करिश्मा तन्ना जिनकी खबरें आ रही हैं, अनुष्का शर्मा और साथ ही साथ सोनम कपूर, दिया मिर्जा समेत काफ़ी बड़ी कास्ट है जिसकी चर्चाएं जोरों पर हैं। खैर अब 29 जून को पता लगेगा कि आखिर फिल्म क्या कमाल दिखा पाती है। सलमान खान, katrina kaif, आलिया भट्ट, रणबीर कपूर, sanju race 3, ये तमाम कुछ ऐसी रिपोर्ट्स हैं, तमाम कुछ ऐसी फिल्म स्टार और ऐसी चीज़ें जो वायरल हो रही हैं, ये इशारा कर रही हैं अब sanju की सफलता पर।
बिल्कुल, sanju की सफलता पर जिस पर निशाना अब katrina kaif का भी है, रणबीर कपूर की मूवी को सफल बनाने के लिए वो अपनी तरफ से जी जान लगा रही हैं। इनडायरेक्टली जिस तरह उन्होंने प्रमोट किया है फिल्म sanju को, कहना गलत नहीं होगा कि वो काफी उम्मीद कर रही है इस मूवी से, एक्स गर्लफ्रेंड होने के नाते भी। ऐसे में सलमान खान वो भी एक्साइटेड होंगे ये जानने के लिए अजय, क्योंकि sanju movie जो है, इस sanju movie बनी है संजय दत्त पर। संजय दत्त सलमान के रिलेशन के बारे में हर कोई जानता है अच्छे से।
बिल्कुल जी हाँ बिल्कुल, कौन नहीं जानना चाहेगा संजय दत्त की पूरी लाइफ के बारे में, उनके जेल के किस्से के बारे में, उनकी 308 के लगभग जो गर्लफ्रेंड्स बताई जाती हैं उनके बारे में, और कौन नहीं देखना चाहेगा कि संजय दत्त की लाइफ कितनी दर्द से भरी रही है और संजय दत्त की लाइफ कितनी मिक्स मसाला है, जैसी एक बॉलीवुड फिल्म होती है तृप्ति, वैसी ही संजय दत्त की लाइफ रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल, ओवरऑल कहा जाए तो हम जो जानते हैं कि बॉलीवुड की दुनिया काफ़ी ज़्यादा ग्लैमर है, यहाँ पर ग्लैमर काफ़ी ज़्यादा हद तक है, लेकिन ग्लैमर के पीछे असल ज़िंदगी कैसी होती है स्टार्स की, इसका पूरा सच्चा उदाहरण है ये फिल्म sanju, जिसमें देखने को मिलेगा असल में संजय दत्त की ज़िंदगी कैसे थी, ग्लैमरस लाइफ से भरी उनकी ज़िंदगी पीछे हटकर अगर देखा जाए तो कितनी ज़्यादा दर्द भरी थी।
एक ऐसे डायरेक्टर जो कि हैं राजकुमार हिरानी, जिनकी पीके ब्लॉकबस्टर रही, जिनकी थ्री इडियट्स ब्लॉकबस्टर रही, और अब sanju से भी ऐसी ही उम्मीदें हैं।
बिल्कुल।
और रणबीर कपूर के करियर में तृप्ति ये एक बड़ा उछाल लाने वाली है।
और सबसे बड़ी बात तो ये है कि katrina kaif अगर सलमान का साथ छोड़ रणबीर की मूवी को प्रमोट कर रही हैं तो उन्हें भी अब इस मूवी से काफ़ी उम्मीद है अजय।
बिल्कुल।
तो अब लगता है अब तो इंतज़ार काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है इस मूवी का, और भी ज़्यादा इंतज़ार करना मुश्किल हो रहा है कि मूवी कब रिलीज़ होगी और कब हम देखें इस मूवी में वो सारे सीन्स जो संजय की असल ज़िंदगी से जुड़ी होगी। तो लगता है जब वक्त आ चला इस प्रोग्राम का यही
बिल्कुल, हम दोनों ने बहुत बातें कर ली हैं। तो ये था हमारा आज का बेहद खास प्रोग्राम बॉलीवुड बज़, जिसमें आज हमने बात की है सलमान खान, रणबीर कपूर, race 3 sanju के बारे में,
जो काफी ज्यादा बज़ क्रिएट कर रही है इन दिनों बॉलीवुड इंडस्ट्री में। तो ऐसे में अब वक्त आ चला इस प्रोग्राम का यहाँ दी एंड करने का, लेकिन हाँ अगली बार लौटेंगे फिर आप सभी के बीच हमारे इस स्पेशल प्रोग्राम बॉलीवुड बज़ को लेकर बी टाउन में बज़ क्रिएट करने वाले ऐसे ही celebrities, upcoming movies, latest movies से जुड़ी कुछ हॉट एंड स्पाइसी गॉसिप से आपको अपडेट कराने के लिए।
तब तक के लिए आप देखते रहिए हमारा चैनल NEXT9NEWS और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही कमेंट बॉक्स के जरिए हमें ज़रूर बताएं।
बताएं हमें कि आपको कैसा लगा हमारा ये प्रोग्राम और कैसी लगी आपको मूवी race 3। तब तक के लिए बाय बाय।